विशेषण। अगर मगर जगर, अब लें विशेषण की खबर। बच्चों, मुझे तो बहुत भूख लग रही है। आज मेरा पिज्जा खाने का मन है। तो आप भी चलिए मेरे साथ पिज्जा हट। शायद वहाँ से भी कुछ सीखने को मिले। तो चलें। वाह, यहाँ सब कितना अच्छा लग रहा है। दीवार पर कितने सुंदर चित्र लगे हैं। तीसरी मेज खाली है, मैं वहीं बैठूँगी। यहाँ काम करने वाले लोगों ने लाल कमीजें पहनी हैं। वेटर, मेरे लिए एक चीज़ पिज्जा। वाह, कितना स्वादिष्ट पिज्जा है, मज़ा आ गया। आप भी खाइए। अब पैसे दे दूँ? ये रहे पचास रुपये। प्यारे बच्चों, पिज्जा तो हमने खा लिया। अब वहाँ की कुछ बातें हम दोहराते हैं। बताइए, मैं कौन सी मेज पर बैठी थी? तीसरी। दीवार पर कैसे चित्र लगे थे? सुंदर। वहाँ काम करने वाले लोगों ने कैसी कमीजें पहनी थी? लाल। पिज्जा कैसा था? स्वादिष्ट। मैंने कितने रुपए चुकाए? पचास। बच्चों, मेज, चित्र, कमीजें, पिज्जा, रुपये संज्ञाएँ हैं। तीसरी, सुंदर, लाल, स्वादिष्ट, पचास शब्द इन संज्ञाओं की विशेषता बता रहे हैं। इन शब्दों को विशेषण कहा जाता है।
यानी कि जो शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, उन्हें विशेषण कहते हैं। आइए विशेषण के कुछ और उदाहरण देखें। गरम चाय, लाल फूल, लंबी पेंसिल, एक किलो टमाटर, तीसरी बोतल और बूढ़ा आदमी। इनमें गरम, लाल, लंबी, एक किलो, तीसरी, बूढ़ा ये शब्द विशेषण हैं, क्योंकि ये चाय, फूल, पेंसिल, टमाटर, बोतल और आदमी की विशेषता बता रहे हैं। बच्चों, ध्यान से देखिए। खट्टा, मीठा, कड़वा, नमकीन, ये स्वाद हैं। सुंदर, अच्छा, बुरा, बहादुर, ये गुण हैं। चौड़ा, मोटा, पतला, छोटा, ये आकार हैं। चार, सात, आठ और दस, ये संख्याएँ हैं। काला, लाल, हरा, नीला, ये रंग हैं। ये सभी विशेषण शब्द हैं। तो मजा आया? मेरे साथ पिज्जा भी खाया और इतना कुछ सीख भी लिया।